आज मिट्टी के नेक्स्ट भाग को हम स्टार्ट करेंगे, अगला पार्ट को स्टार्ट करेंगे। मिट्टी का हर कुछ हो चुका है, जलोढ़ हो गया, लाल हो गया, काली हो गया। आज पढ़ेंगे लेटराइट मिट्टी। अब डिटेल से देखेगा फर्स्ट वीडियो से तो मिट्टी सब समझ में आ जाएगा, और जो भी कुछ छूट जाएगा हम वो कोशिश करेंगे कि ऑब्जेक्टिव में वो पूरा हो जाए और इससे बाहर क्वेश्चन ना जाए। अक्षांश देशांतर से भी यही किए थे कि पार्ट बाई पार्ट बना करके ऑब्जेक्टिव किए थे ताकि छूटे ना, उसी तरह से मिट्टी भी है ताकि एग्जाम में छूटे ना, चैप्टर वाइज। तो आपसे आज पे लेंगे, पढ़ेंगे लेटराइट मिट्टी। ये लेटराइट मिट्टी क्या है इसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले ये जानते हैं कि ये निर्माण कैसे होता है, ये बनता क्या है। तो सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि ये जो मिट्टी है इसका निर्माण वहीं पे होगा जहां पे उस मिट्टी में क्या पाया जाएगा, तो उस मिट्टी में चूना होगा, वहीं पे ये मिट्टी बन सकता है। सिलिका होगा, वहीं पे ये मिट्टी बन सकता है। एल्युमिनियम होगा, एल लिख दे रहे हैं एल्युमिनियम, वहीं पे मिट्टी बन सकता है। और लोहा एफ ई फेरम है ना, वहीं पे ये मिट्टी बन सकता है। अब ये मिट्टी बनता कैसे है वो चीज समझते हैं। मान लेते हैं ये मिट्टी है कहीं भी, ठीक, ये मालाबार तट में अधिकतर पाया जाता है, है ना, ये मिट्टी। तो ये मिट्टी है। अब क्या हुआ कि ये अधिकतर क्या होता है कि मानसून जलवायु वाली परिस्थिति में हो जाता है। मानसून जब होगा, बरसात जब होगी, तभी ये मिट्टी बनेगा। मान लेते पानी पड़ा, वर्षा हुई, है ना, पानी पड़े था, पानी पड़ा। अब जब पानी पड़ा यानी लेटराइट मिट्टी का निर्माण मानसून जलवायु वाली परिस्थिति में हुआ। कौन से परिस्थिति में हुआ? मानसून जलवायु वाली परिस्थिति में। अब उसमें क्या होता है कि जब पानी पड़ता है तो अब भाई देख, सिलिका घुले वाला है, घुल जाता है, चूना घुल जाता है। अब घुल जाने के बाद क्या होता है कि ये जो रिस करके मिट्टी के अंदर चल जाता है और सिलिका रिस करके मिट्टी के अंदर चल जाता है। अब ध्यान रखने वाली ये बात है कि एल्युमिनियम है और लोहा है, एकर में जे ऊपर माटी चोटी लगल होता है वो तो धुल के नीचे चल जाएगा, लेकिन क्या एल्युमिनियम गलेगा? एल्युमिनियम घुलेगा नहीं, तो फिर वो जाएगा नहीं नीचे। लोहा में जो ऊपर धुरा माटी वो तो रिस कर चल जाएगा घुल घाल के नीचे, लेकिन क्या लोहा घुल के नीचे जाएगा? नहीं जाएगा। तो समझना यह है कि एल्युमिनियम और लोहा बच जाता है, मतलब एल्युमिनियम और लोहा का कंकाल बच जाता है, ग्रंथि बच जाता है। इसका मतलब क्या होता है कि लेटराइट मिट्टी का निर्माण मानसून जलवायु वाली परिस्थिति में संपन्न होती है, है ना। मानसून जलवायु वाले में होते हैं, जब पानी पड़ता है तब होता है। उसमें क्या होता है कि चूना और सिलिका ये रिस करके नीचे चला जाता है और एल्युमिनियम और लोहा जो होता है उसका हड्डी ऊपर बच जाता है, कंकाल यानी कि ग्रंथियां उसके बच जाती है। इसी से लेटराइट मिट्टी का निर्माण हो जाता है। तो समझ में आएगा लेटराइट मिट्टी। सवाल पूछता है लेटराइट मिट्टी का निर्माण कब होती है? मानसून जलवायु के समय। लेटराइट मिट्टी में किसकी मात्रा ऊपर में विद्यमान होती है? एल्युमिनियम और लोहा। कौन से घुल के नीचे चली जाती है? चूना और सिलिका। तो लिखेंगे लेटराइट मिट्टी का निर्माण मानसून जलवायु परिस्थिति में होती है, जिसमें चूना और सिलिका घुल के नीचे चल गया और एल्युमिनियम और लोहा तो घुलेगा नहीं, तो वो ऊपर रह जाता है। इसी से हो जाता है हमारा लेटराइट मिट्टी का निर्माण। सवाल पूछा जाता है कि लेटराइट मिट्टी अधिकतर पाया कहाँ जाता है?
तो लेटराइट मिट्टी हो वहीं पावल जाएगा जहां मालाबार तट रहेगा, है ना। मालाबार तट में जैसे कौन कौन हो तो लिख दे, केरल हो, हो केरल, उड़ीसा, उड़ीसा और ओकर बाद आसाम, और कुछ है, है ना, लेकिन इतने जान तो केरल, उड़ीसा और आसाम के तटीय क्षेत्र में जब है तो हमें मिल जेतो तोरा लेटराइट मिट्टी। तटीय क्षेत्र जहाँ पानी उनी ढेर पड़ो, है ना, जहाँ पानी में ढेर पड़ता हमें समझिए मिलता, तो केरल, उड़ीसा और आसाम में लेटराइट मिट्टी। अभी देखो अब है क्या, अब बता कि एल्युमिनियम है और लोहा है ऊपर बचा हुआ, तो ओकर में खेती हो सकता है ना, उसमें खेती नहीं हो सकता। वो जोतेबे नहीं करते यार, बेल हर बेल डोड़ा लेके जीवे चूना सिलिका चल ठीक है ऊपर, लेकिन जोतबित लोहा है एल्युमिनियम है कैसे? और सबसे पहला बात वो मिट्टी उपजाऊ है नहीं जिसमें एल्युमिनियम और लोहा हो, वो उपजाऊ कैसे हो सकता है? ये मिट्टी अनुपजाऊ है। क्या है? अनुपजाऊ, अनुपजाऊ है। और सवाल पूछा गया है, अब अनुपजाऊ है तो पूछा जाता है कि लेटराइट मिट्टी में क्या क्या हम लोग उपजा लेते हैं। थेथर जैसन सब उपजा लेते हैं ना, काजू, इलायची, ये सभी हम बहुत अच्छा से इसको मतलब जैसे तैसे उगा लेते हैं। सवाल पूछा गया है, एग्जाम में पूछा गया है, शायद chsl में पूछा गया होगा कि काजू की खेती किस मिट्टी में होती है, है ना, तो उसको बोलते हैं लेटराइट मिट्टी में होती है। तो ये लेटराइट मिट्टी खत्म हो गया। कुल मिलाकर के मिट्टी अगर शुरू से देखें तो वो खत्म हुआ। सवाल क्या था कि लेटराइट मिट्टी कैसे बनता है, तो मानसून जलवायु के समय होता है, चूना और सिलिका इसके नीचे, एल्युमिनियम और लोहा ऊपर, ठीक। ओकर बाद जब ऊपर हो गया ग्रंथि बच गया, इसी से हुआ लेटराइट मिट्टी का निर्माण। कहाँ पाया जाता है? मालाबार तट में, जहां ज्यादा तटीय क्षेत्र हो, जैसे केरल है, उड़ीसा है और आसाम है। क्या क्या होता है तो इसमें हम लोग काजू और इलायची इसमें अच्छी तरह से उगा लेते हैं, ठीक है। तो ये था पूरा लेटराइट मिट्टी। अब थोड़ा सा विश्व से थोड़ा सा आ जाता है, जिसे हम जब काली मिट्टी पढ़ा रहे थे तो बताए थे कि भारत की काली मिट्टी की तुलना अमेरिका के प्रेरी से कर देते हैं और भारत की काली मिट्टी की तुलना रूस के चेरनोजम से कर देते हैं। तो इसी तरह से कुछ कुछ मिट्टी है उसके बारे में हम डिटेल कर लेते हैं जो पूछा जाता है एग्जाम में, बाकी जो छूटेगा वो हम ऑब्जेक्टिव में करा देंगे। तो आगे पढ़ते हैं हम विश्व मिट्टी के बारे में। विश्व की मिट्टी में क्या क्या पढ़ेंगे वो देख लेते हैं। देख लिए, मान लेते हैं ये मेरा पृथ्वी है, ठीक। ये अभी ऊपर में क्या है, उत्तरी ध्रुव है, या अक्षांश देशांतर में पढ़ा है नहीं समझ में आए तो एक बार देख लीजिएगा, उत्तरी ध्रुव, ठीक। अभी बताओ ऊपर की ओर जाएंगे ना तो यहां मिलेगा आपको उत्तरी क्षेत्र में टुंड्रा प्रदेश।
टुंड्रा, ढूंढरा, टुंड्रा, ढूंढरा, टुंड्रा, टुंड्रा पर क्षेत्र में पाई जाने वाली की मिट्टी कहते हैं टुंड्रा मिट्टी। क्या कहते हैं उसको? टुंड्रा मिट्टी, ठीक है। हालांकि फिगर उतना अच्छा से नहीं बना पा रहे हैं। तो टुंड्रा क्षेत्र में जो मिट्टी पाई जाती है उसको बोलते हैं टुंड्रा मिट्टी। टुंड्रा क्षेत्र में जो मिट्टी पाई जाती है उसको टुंड्रा मिट्टी कहते हैं। अब ये क्या होता है कि अब बताओ उत्तरी ध्रुव में है, एक मतलब बर्फ से घिरा रहता है, इसमें पूरा बर्फ घिरा रहता है और पूरा बर्फ से ढका रहता है, इसलिए ये मिट्टी कभी उपजाऊ होता। अब बर्फ है तो कैसे उपजाऊ बने भी यार, तो यहाँ है अनुपजाऊ मिट्टी ये भी। और ये अनुपजाऊ इसलिए कि चल लेटराइट मिट्टी तो अनुपजाऊ है, लेकिन थेथर नुकुर काजू इलायची हो बोला, लेकिन ये इतना अनुपजाऊ है इसमें कुछ नहीं होता क्योंकि ये खाली बर्फ से सालों भर ढका रहता है, ठीक है। तो ये है टुंड्रा मिट्टी। आगे बढ़ते हैं टुंड्रा मिट्टी के बारे में कि टुंड्रा मिट्टी पाया कहाँ जाता है। उत्तरी अमेरिका, जो जैसे हम फिगर नहीं बना पा रहे हैं अभी, विश्व का नहीं बनाने आता है अच्छा से, तो याद रखना है कि उत्तरी अमेरिका का उत्तरी क्षेत्र, उत्तरी अमेरिका के उत्तर क्षेत्र, उत्तरी अमेरिका के उत्तर क्षेत्र, उत्तर क्षेत्र और उत्तरी ग्रीनलैंड के उत्तर यूरेशिया, उत्तरी ग्रीनलैंड के उत्तरी यूरेशिया। अच्छा, ये यूरेशिया नहीं समझ में अगर समझिएगा, यूरोप और एशिया ये दोनों महाद्वीप में जहां सटल है ना, तो यूरोप और एशिया दोनों सटल है ना, उसको बोलते हैं Europe Asia, Euro Asia, Eurasia उसी को बोलते हैं ना। तो उत्तर अमेरिका के उत्तर क्षेत्र में पाया जाता है ये टुंड्रा मिट्टी, और उत्तरी ग्रीनलैंड का उत्तरी यूरेशिया में पाया जाता है ये टुंड्रा मिट्टी, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अब ये जो टुंड्रा मिट्टी है इसी के नीचे अगर चलेंगे हम तो इसमें एक मिट्टी पाया जाता है, नाम है पाटजोल मिट्टी, पाडजोल। इसी के नीचे एक पाटजोल मिट्टी है, और ये जो पाटजोल मिट्टी है ये भी अनुपजाऊ है, लेकिन बहुत ज्यादा खाद उद देकर के, मर सल्फेट मर यूरिया है ना, बहुत ज्यादा सल्फेट उल्फेट दे करके इसको तनी मनी कुछ कर लेते, खेती उपजाऊ बना दिया जाता है इस पाटजोल मिट्टी का। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा मिटा लिया जाए। चलिए, अगर मान लेते हैं कि एक तरफ पूरा जंगल है, ये कच्चा कच एकदम है ना, ये पूरा है, और एक तरफ मिल गया आपको छोटा छोटा घास, एक तरफ मिल गया घास, तो इसमें जो मिट्टी पाया जाता है, इधर जो मिट्टी पाया गया इधर, मतलब एक और वनों से आच्छादित, मतलब जंगल से घिरा हुआ, दूसरी ओर छोटे छोटे घासों से घिरा हुआ के बीच में जो मिट्टी होती है उसे हम बोलते हैं प्रेयरी मिट्टी, जिसको हम लोग भारत में इसी की तुलना किया गया है प्रेयरी से, भारत की काली मिट्टी की तुलना प्रेयरी से किया गया है। आगे, और रूस का चेरनोजम मिट्टी से। आगे।
तो सवाल पूछेगा कि ये जो एक और वनों से आच्छादित और दूसरी ओर छोटे छोटे घास होती है, उसके बीच में पाई जाने वाली मिट्टी क्या कहलाती है? प्रेयरी मिट्टी कहलाती है। आगे, और ये जो मिट्टी प्रेयरी है ना, रूस के कुछ भाग में थोड़ा थोड़ा है ना, थोड़ा थोड़ा मतलब रूस में मिल जाएगा, और ये अमेरिका में तो है ही, लेकिन रूस के कुछ भागों में भी मिल जाती है। आगे एक ऐसा मिट्टी का नाम बता रहे हैं जो चूना पत्थर से मिलकर बना होता है। चूना पत्थर, ये होता क्या है मालूम है कि ये जब पानी पड़ता है तो ये तुरंत घुल जाता है और तुरंत टूटने वाला मिट्टी होता है, है ना। चूना पत्थर से निर्मित होती है और ये तुरंत घुलने वाला, जब पानी पड़ा तुरंत घोटरा गलो, तुरंत घुल गलो, है ना, घुल गया। और क्या होता है, तुरंत टूट भी जाता है। तो ऐसी मिट्टी को क्या कहते हैं? रैंड जीना मिट्टी, रैंड जीना, याद रखिए हो, है ना। वैसी मिट्टी जो तुरंत घुलने वाली और तुरंत टूटने वाली होती है, है ना, उसी मिट्टी का नाम होता है रैंडजीना मिट्टी। और ये जो मिट्टी है वो अधिकतर युगोस्लाविया में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? युगोस्लाविया, ध्यान रखिएगा। अभी तक लेटराइट मिट्टी बताए, और फिर ये भी बता दिए कि कौन मिट्टी कहाँ है। टुंड्रा मिट्टी उत्तरी ध्रुव में पाया जाता है, टुंड्रा क्षेत्र में टुंड्रा मिट्टी, उसी के नीचे पाटजोल। और उसके बाद बताइए टुंड्रा अनुपजाऊ है क्योंकि बर्फ ढका रहता है, पाटजोल भी अनुपजाऊ है, बर्फ का अंश रहता है, लेकिन फिर भी देख के थेथर निगुर उगा लेता है कुछ कुछ, है ना, खाद्य पदार्थ ज्यादा लगता है। और वैसा मिट्टी जो पानी पड़ने पर तुरंत घुल जाए, टूट जाए, वो चूना पत्थर से निर्माण होता है, नाम रेंजीना मिट्टी है। और वही रेंजीना मिट्टी अधिकतर पाया कहाँ जाता है तो विश्व में युगोस्लाविया में जानते हैं, विश्व में इसका नाम रेंजीना के नाम से जानते हैं। और ये युगोस्लाविया के क्षेत्र में पाया जाता है। टुंड्रा मिट्टी कहाँ था तो ये लिख दिए थे हो, है ना, उत्तरी अमेरिका के उत्तरी क्षेत्र और उत्तरी ग्रीनलैंड का ये यूरेशिया, उत्तरी यूरेशिया, यहाँ पे मिट्टी था। तो आज मिट्टी का चैप्टर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में जो भी छूटा हुआ है कोशिश करेंगे कि सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको पढ़ाने का।